हेलो बच्चों, आज हमें अपनी वर्कशीट 12 में मृत जीवी के बारे में पढ़ना है। इसे पढ़ने से पहले हम कुछ उदाहरण लेते हैं। आइए हम देखते हैं ये ब्रेड पर क्या लगा हुआ है। ये एक ब्रेड है और यह खराब हो चुका है। आपने भी ऐसा ब्रेड ज़रूर देखा होगा। वर्षा ऋतु में कई बार ब्रेड के पैकेट्स में से इस तरह के ब्रेड निकलते हैं और आपके पेरेंट्स आपको बताते होंगे कि ये ख़राब हो चुका है, ये अब हम नहीं खा सकते। तो बच्चों, ये ख़राब क्यों हो गया है? ब्रेड पर कवक लग गई है। अब ये कवक क्या होती है? ब्रेड आटे से बना है और आटा हमें पौधे से मिलता है, तो हम ये कह सकते हैं ब्रेड एक पौधे का हिस्सा है जो कि कुछ समय के बाद सड़ने लग गया है। कवक एक मृत जीवी है। मृत जीवी क्या होते हैं? ऐसे जीव जिसमें जो किसी मृत और विघटित जैविक पदार्थों से पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, ऐसे जीवों को हम मृत जीवी कहते हैं। इसका उदाहरण है कवक, छत्रक, ईस्ट आदि। आप चित्र देख सकते हैं, ये कूड़े के ढेर पर छत्रक उगा हुआ है। इसे छत्रक इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस पर छत्र जैसी संरचनाएँ यानी छाते जैसी संरचनाएँ बनी हैं। इन जीवों के पास में जड़ों के स्थान पर धागे जैसी संरचनाएँ होती हैं जो सड़ते हुए पदार्थों को और सड़ाती हैं और उससे कुछ स्वयं पोषक तत्व प्राप्त करती हैं। कभी-कभी ये मृत जीवी हमारे घर के अन्य पदार्थों पर भी दिखाई देते हैं, जैसे कि अचार। यानी आपने देखा होगा अचार के डिब्बे में अचार खराब हो जाता है, उसमें स्मेल आने लगती है, उसका कारण यही है। उसमें इसी तरह की हरी हरी संरचनाएँ या सफ़ेद रंग की संरचनाएँ दिखाई देती हैं। उसका कारण यह है कि अचार पर भी मृत जीवी सड़ाने का कार्य शुरू कर चुके हैं और वह अचार खराब हो गया है। इसी तरह से वर्षा ऋतु में चमड़े के ऊपर भी कुछ ऐसी ही संरचनाएँ दिखाई देती हैं। इसका अर्थ यह है कि वह चमड़े पर अपना सड़ाने का कार्य शुरू कर चुके हैं। यह वर्षा ऋतु में इसलिए उगता है क्योंकि वर्षा ऋतु इसे अच्छी परिस्थितियाँ प्रदान करती हैं। इसके लिए अच्छी परिस्थितियाँ हैं नम और उष्ण वातावरण, यानी कि नमी हो और गर्मी हो। ऐसा होने पर कवक के बीजाणु वायु में हमेशा उपस्थित रहते हैं। जब उन्हें इस प्रकार का मौसम मिलता है तो वे अंकुरित हो जाते हैं और जिससे नए कवक बनते हैं।
कवक हमारे लिए उपयोगी भी हैं। इसका एक उदाहरण है छत्रक, जिसे आप मशरूम कहते हैं। मशरूम को सब्ज़ी के रूप में खाया जाता है और इसमें बहुत प्रोटीन मिलता है। और ईस्ट ईस्ट से अल्कोहल बनाने का काम किया जाता है। कुछ कवक होते हैं जिनसे एंटीबायोटिक औषधि बनाने का कार्य किया जाता है, जैसे पेनिसिलिन। ये पादपों, जंतुओं और मनुष्य में रोग उत्पन्न करने वाले जीवों को मार देते हैं। इससे हमें नुकसान भी है, इससे हमारे शरीर पर दाग हो जाते हैं। आप एक एक्टिविटी द्वारा यानी कि गतिविधि द्वारा ब्रेड पर कवक उगा सकते हैं। आप ब्रेड का एक टुकड़ा लें, इसे जल में भिगो दें और किसी नम यानी नमी वाले और उष्ण स्थान पर दो तीन दिन के लिए रख दें। तो आप उसके बाद देखेंगे इस प्रकार की रोएँ जैसी संरचनाएँ आपको दिखाई देने लगेंगी। कुछ कवक दूसरे जीवों के साथ भी संबंध बना के रहने लगते हैं, इसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। आपने कुछ वृक्षों की जड़ों में ऐसा देखा होगा या वृक्षों के तनों पर ऐसा देखा होगा, वहाँ पर आपको कुछ लकड़ी जैसी संरचनाएँ जो कि फूल का आकार ले लेती हैं देखी होंगी। ये संरचनाएँ वहाँ पर कैसे आती हैं? जो कवक है वह लाइकन जैसे जीव में परिवर्तित हो जाते हैं। लाइकन में दो जीव रहते हैं, एक दूसरे के साथ सहजीवी संबंध बना लेते हैं। एक जीव होता है शैवाल और दूसरा होता है कवक। शैवाल यानी जिसे आप काई कहते हैं, उसमें हरा रंग होता है, इसलिए वह क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण भोजन बना पाता है, जबकि कवक में क्लोरोफिल नहीं होता है। तो कवक शैवाल को रहने का स्थान दे देता है, जल और पोषण तत्व उपलब्ध कराता है, जबकि जो शैवाल है वह प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाता है और कवक को प्रदान करता है। इस प्रकार ये जीव एक दूसरे के साथ सहजीवी संबंध बनाते हैं। आइए अब हम प्रश्न उत्तर देखते हैं। प्रश्न एक, डैश व डैश कवक हमारे लिए उपयोगी हैं। इसका उत्तर है छत्रक और ईस्ट। चमड़े की वस्तुएँ जो लंबे समय तक गर्म और नम मौसम में छोड़ी जाती हैं, वे डैश के कारण खराब हो जाती हैं। वे कवक के कारण खराब हो जाती हैं। प्रश्न तीन, लाइकन में क्लोरोफिल युक्त भागीदार है। क्लो, लाइकेन में क्लोरोफिल युक्त यानी इसमें क्लोरोफिल उपस्थित है, शैवाल है। प्रश्न चार, सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं? एक उदाहरण के साथ समझाइए।
कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं और अपना आवास एवं पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांट लेते हैं। इसे सहजीवी संबंध कहते हैं। उदाहरणतः कुछ कवक वृक्षों की जड़ों में रहते हैं और वृक्ष कवक को पोषण प्रदान करते हैं। बदले में उन्हें जल एवं पोषकों के अवशोषण में सहायता मिलती है। दूसरा उदाहरण है लाइकेन।